तो मैं अभी आपको JEE MAIN 2024 का आपको प्रॉब्लम एक सॉल्व कर रहा हूँ। इसमें आपका ये जनवरी 29 का प्रॉब्लम है। ये जो प्रॉब्लम का जो कनेक्शन है वो CR circuit से है। तुम लोग को ऑलरेडी पता होगा CR circuit के बारे में, ठीक है ना। CR circuit में तुम्हें पता होगा दो केस जो होता है आपका, जैसे T is equal to infinity, इसको एस एस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्टेडी स्टेट बोलते हैं। तो स्टेडी स्टेट्स में जो कैपेसिटर्स होता है उसका रेजिस्टेंस हम लोग क्या मानते हैं? इन्फिनिटी मानते हैं। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? ओपन मानते हैं, ठीक है ना। कि स्टेडी स्टेट्स में आने के बाद कैपेसिटर्स क्या हो जाता है? फुली चार्ज हो जाता है, राइट। तो ये कॉन्सेप्ट है। और दूसरा जो कॉन्सेप्ट है आपको कि T is equal to zero पर, मतलब कि आपका जब कैपेसिटर्स में कोई भी एनर्जी नहीं होती है तो उस समय वो सिंपल वायर की तरह बिहेव करता है। उसमें रेजिस्टेंस ऑफ कैपेसिटर्स कितना होता है? जीरो होता है। तो एक्चुअली इसी पर एक कनेक्टेड क्वेश्चन है। जैसे क्वेश्चंस में जो दिया हुआ है कि ये आपका एक सर्किट दिया हुआ है, कुछ इस तरह का है। ये नाइन वोल्ट है और आपका इसमें सिक्स माइक्रोफराड, राइट, सिक्स माइक्रोफराड, और ये आपका थ्री ओम और ये आपका थ्री ओम, ठीक है। और दूसरा जो है ये आपका सिक्स ओम दिया हुआ है और ये जो है आपको थ्री माइक्रोफराड, राइट, ये है थ्री माइक्रोफराड और इसको नीचे वाला जो पार्ट को है अर्थिंग किया गया है, ठीक है। और दो पॉइंट्स दिए हुए हैं, ये ए है और ये बी है, राइट। तो इसमें ना तुम्हें ऐसा क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि जब ए और बी को शॉर्ट कर रहे हो तो what is the charge on the six microfarad, इस पर तुमको चार्ज निकालना है ये वाले पर, ठीक है। और ए बी को तुम शॉर्ट कर रहे हो, ठीक है ना। तो अब देख लो तुम अगर ऐसा देख रहे हो, यहाँ का वोल्टेज बोलो कितना है, नाइन वोल्ट है। तो अगर आप देखो इसमें, ये तो स्टेडी स्टेट्स में जब कुछ नहीं दिया है तो आपका क्या मतलब हुआ कि स्टेडी स्टेट में है, तो इस पर तो करंट जाएगा ही नहीं क्योंकि ये तो फुली चार्ज है, तो ये कहानी ख़त्म इसका, ये भी आपका ख़त्म। तो करंट जो है आपको इस तरीके से जाएगा, ठीक है। तो ये नाइन वोल्ट है, यहाँ पर जीरो है। और ये देखो आप ऐसा देखोगे, अगर ये पाथ को तुम गौर करके देखो तो ये दोनों किस में हो गए, सीरीज में हो गए। तो सिक्स और थ्री तुम्हारा कितना हो गया, ये नाइन ओम हो गया। और तुमको वोल्टेज कितना मिल रहा है, nine minus zero, V is equal to, तो आई जो होगा नाइन बाई नाइन, तो वन एम्पियर होगा। तो यहाँ से तुम्हारा वन एम्पियर करंट रन करेगा, ठीक है। तुमको टारगेट रखना है, देखो तुम्हें निकालना क्या है, इसका तुमको निकालना है चार्ज। तो चार्ज निकालने के लिए यहाँ का तो तुमको पता है कि नाइन वोल्ट है, अब तुमको यहाँ का पता करना है, तो इस पाथवे से तुम डिस्कस कर लोगे, ठीक है। तो बोलो यहाँ का नाइन वोल्ट है, यहाँ से कितना करंट जा रहा है, वन एम्पियर जा रहा है, तो ये कितना खाएगा, सिक्स इंटू वन, ठीक है, ये इतना कंज्यूम कर लेगा। तो बचा कितना यहाँ पर, थ्री वोल्ट बचा। तो यहाँ पर आपका थ्री वोल्ट शिफ्ट कर रहा है बिकॉज यहाँ तो कोई रेजिस्टेंस है नहीं, ये सिंपल वायर है, राइट। तो अब बताओ इनके दोनों के बीच का वोल्टेज कितना हो गया, सिक्स वोल्ट हो गया। तो क्यू इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, सी बी। तो बोलो ये कितना है तुम्हारा, सिक्स इंटू सिक्स, तो हो गया आपका थर्टी सिक्स माइक्रोकुलम, ठीक है। तो ये इंटीजर टाइप का क्वेश्चन है। तो इस तरीके से आप लोग ये CR circuit का आपको इसमें प्रॉब्लम ये डिस्कस हो गया। Okay, thank you.